लो आपका इक्स्ट्रा प्राई फाइट्स और मॉसस्स को लेके हलागी हम टेरी डोफाइट्स भी कवर कर चुके हैं लेगिन कुछ इंपोर्टन्ट पॉइंच होते हैं ब्राइट्स और टेरीडोफाइट्स के बारे में जो आपको पता होने चाहिए क्योंकि बहुत बार वो as a mcq पूछे जाते हैं और अगर आपको बताए ना गए हो तो आप उनको नहीं कर सकते हैं तो चलिए देखिए यह है archegonio 4 जो कि अंब्रेला शेप्ट होता है यह female markensia है यह male markensia है और यहां पर यह छोटा सा picture दिखाया गया है जिसमें यह है female gametophyte मतलब female markensia यह है male gametophyte male markensia female में देखिए जो छत्री है इस छत्री में एक हिस्से में आपको इस तरह से फिर नीचे को archegonio 4 दिखाई देते हैं एक के साथ और इस तरह से आपको antheridium दिखाई देते हैं sperm के साथ clear है कि कहां कैसे antheridium और archegonium होगा image clear हो गया आपके दिमाग में एक picture बन गया होगा यह hope है न गयामिक अपस आप जानते हैं गयामिक अप जो है यहां से detach हो जाते हैं इनके अंदर गयामिक होते हैं जो कि green asexual multicellular birds होती है यह detach होने के बाद जहां भी इनको अपना suitable environment मिलता है वहां पे germinate करके नया फैलस बना देते हैं दो साइट्स होती है डॉर्सल यह है और वेंटल दूसरी तरफ को है और यह आपको एक मीन वीन में ड्रिप की तरह दिखाई दे रही है यह आपका sporophyte होता है जिसमें foot satire capsule होता है देखिए अब यह है आपका विएस ओफ वर्टिकल सक्षिन ओफ आर्किगोनियम जब हम इस आर कर असल होता तो यह opposite direction में है मतलब यह नीचे को होता है और यह उपर को होता है इस तरह से भी होता है लटका हुआ लेकिन आपको ऐसे सही तरीके से दिखाया जा रहा है सीधा करके दिखाया जा रहा है ताकि तुम्हें कोई समझने में problem ना हो देखिए याद रखिएगा कि जो भी male gametophyte female gametophyte होता है उनके around एक sterile layer होती है cells की ठीके मतलब कहा जाता है की bryophyts में male और female seks organs वो होते हैं वो jacketed होते हैं उनके बाहर एक sterile layer होता है cells का जो कि उनकी protection करता है इस तरह कि sterile layer या protected jacket जैजा हमको एलगी में देखने को नहीं मिलता है ठीक है बाहर हो गया इस तरह की cells फिर यह हो गया अप जाते हैं यहां पी छोड़ा सा open होता है operaculum इसको हम बोल देते हैं बहुत बार नहीं बोला हो नहीं से कियोंकि यहां पर कर सहल हम यहां पर कुल नहीं है यहां पर साल्थ होगी की यह ने के यह िविंटर है यह पर और ह healthier you can't last here था है यहां म TV यह जानते हैं यह लिज पी चान्न पी होटा बेंस्ट मी होदा एक एक क्सल और फिंटर Canal Cell रहए और Neck officials रहे आइदिन 6 हो थे इस su champion मेर्केंशिया में यह ने के अंदर जो sua up किनल्स है p hooked भेज बहर दख़कन की तरह होती है sodh cent Morkend Disici Fr critic होता क्या हे कि यह कवर lift हड जाती है कैसी जो हमारे पास venta canal cells है वो सब dissolve हो जाती है neck canal cell भी dissolve हो जाती है यहाँ पर फिर एक pressure बनता है ठीक है और pressure बनने की वज़़ज़ से cover cells जो हैं वो हट जाती है ultimately फिर जो enterozoids हैं वो अंदर enter हो पाती है यह exactly जो हम archigonium देखते हैं उसका exact जो cellular structure है वो ऐसा होता है हम जानते हैं कि after fertilization zygote बनता है और zygote से embryo भी बनता है लेकिन embryo जो है वो gamito fight में नहीं रहता है क्योंगि जलदी ही zygote जो है वो embryo तो form कर रहा होता है लेकिन sporophyte बना देता है sporophyte में embryo होता है तो bryophytes में जो embryo है वो gamito fight में embedded नहीं होता है, in fact sporophyte में होता है, sporophyte में आप भी जानते हैं, futseta and capsule तीन हिस्से हैं, और capsule में जो है, वो बनते हैं, spores, अब इन spores की dispersal के लिए, markensia में special structures होते हैं, जिनको elators कहते हैं, elators आपको बाकी नहीं मिलेंगे, mosses में कोई elators नहीं होते हैं, हारा कि higher plants में फिर हमको elators देखने को मिलते हैं, लेकिन bryophytes में खास तार पर, spore dispersal के लिए elators होते हैं, ये elators help करते हैं, spores को अलग अलग जगा तक पहुँचने के लिए, okay, this is one of the important question, it has been asked many of the times, number of the times, कि कि किस में elators spore dispersal में help करते हैं, या मारकेंशिया में spore dispersal के लिए क्या होता है, या फर ये भी बुछादा है, which of the following have elators for the dispersal of spores, जहाँ पे बहुत सारे mosses के examples भी देए होंगी, और वहाँ पे आपका liver word, मारकेंशिया भी होगा, then I am telling you, कि elators से, जो dispersal होना है, वो हमको मारकेंशिया में दिखाई देता है, ठीक है, अब देखिए, यह है moss, moss funeria, funeria में जो है, वो sporophyte, gametophyte, दोनों ही independent होते ही है, यह हमने पड़ा था, ठीक है, देखिए, इसमें capsule भी जो है, capsule में कुछ photosynthetic tissues होते हैं, यहां पे sporophyte भी जो है, वो क्या कर सकता है, photosynthesis कर सकता है, to some extent कर सकता है, अच्छे सकर सकता है लेकिन, I'm sorry, मेरा दिमाग खराब हो गया है, यह नहीं कर सकता है, मेरा दिमाग पहुंच गया है, टेरीडोफाइट अग, यहां पे sporophyte, बरायोफाइट में बिलकुल भी photosynthesis नहीं कर सकता है, मैं पड़ार ही हूं, लेकिन दिमाग में चल रहा है, टेरीडोफाइट, है हलकी सी photosynthesis पे, लेकिन फिर भी sporophyte उत्मा नहीं कर पाता है, वो self-reliable हो पाए, इसलिए वो gametophyte पे ही dependent रहता है, हैंस gametophyte is the, क्या होती है, main plant body of bryophyte और वो heploid होती है, ठीक है, तो चलिए देखिए, ये है आपके पास capsule, cita, photogalis, main axis and rhizoids, याद रखिएगा, मारकेंशा में, rhizoids unicellular होते हैं और mosses में, rhizoids multicellular and branched होते हैं, if you remember, NCRT पे हमने पड़ा था कि rhizoids unicellular भी हो सकते हैं, multicellular भी हो सकते हैं, अब extras वाली क्या बात है, main maya, extras वाली बात ये है, कि eliters जो है, वो माकेशिया में होते हैं, for the dispersal of spores, लेकिन, फ्यूनीर या मॉसस में आपको इस तरह की eliters नजर नहीं आते हैं, उसकी जगा, ये capsule में, ये capsule है, ठीक है, ये capsule है नीची को, capsule पर ओपर क्यूलम ये वाला हिस्सा जो है, ये छोटा सा क्या होता, यहां पर ओपर क्यूलम ओपनिंग, ठीक है, और कई बार ओपर से कलिप्ट्रा भी होता है, आपको दिखाओंगी मैं किस तरह से कलिप्ट्रा यह है पैरिस्टोमियम टीथ क्या है पैरिस्टोमियम टीथ पैरिस्टोमियम टीथ जो है यह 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 पैरिस्टोमियम टीथ पैरिस्टोमियम टीथ जो है यह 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 पैरिस्टोमियम टीथ 32 होते हैं 16 आउटर वर्ल में होते हैं 16 इनर वर्ल में होते हैं Even if you want to count the underwear, you can count. वीडियो को पाउस करो, काउंट कर लो, महीं करवा देती हूँ, लेकिन अफाल्दू का टाइम वेस्ट होगा, यह पुरे 16 ही होंगे. तो 16 बहार होते हैं, 16 अंदर होते हैं, पैरी स्टोमियम टीथ, मॉसस में, फ्यूनीरिया में देखने को मिलते हैं, for the dispersal of sports. ठीक है? चलिए देखिए. अब यह ब्रायोफाइट का हम समझ लेते हैं, एक्स्ट्रास क्या क्या होंगे? मार्केंशिया का जो archegonium है, जो कि हमने इस तरह से पढ़ा था, ठीक है? यह तो in general लिखा गया है, vertical section of archegonium. ठीक पर यह मार्केंशिया का ही है, क्या होता है इसमें? 4 neck canal cells, 6 नहीं होती है, 4 होती है, तो यह मार्केंशिया का नहीं है. मार्केंशिया में कितनी neck canal cells होती है, 4 neck canal cells होती है, मतलब यहाँ पी जो cells होंगी, neck में जो cells होंगी, मार्केंशिया के case में, वो 4 होती है, ठीक है? one ventral canal cell ये Markensia में और बाकी में भी एक ही Venter Canal cell होता है एक egg cell होता है और चार cover cells हमको देखने को मिलती है Markensia में वहीं Funeria की अगर हम बात करती हैं तो Funeria के Archegonia में in general 6 to 18 कहा जाता है कई बार option में 6 to 11 भी दिया जाता है लेकिन अगर option में 6 to 18 है तो आपको 6 to 18 ही चूज करना है अगर option में 6 to 18 नहीं है तो आपको 6 to 11 करना है और कई बार सिर्फ 6 भी दिया होगा तो Funeria में 6 to 18 Neck Canal cells होती है यहां आप देख सकते हैं कि 6 आपको दिखाए दिंगी शाइद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 भी हो चुकी है तो 6 से लिके अठाना तक Neck Canal cells Funeria में हो सकती है एक ही Venter Canal cell होगा एक ही Egg cell होगा Cover cells जो हैं वो 2 to 4 हो सकती है तो यहां पर 2 दिखाए गई है तो Funeria में Cover cells कितनी होती हैं 2 to 4, Markensia में 4 Funeria में Neck Canal cells कितनी होती हैं 6 to 18, Markensia में 4 Venter Canal cell और Egg cell दोनों में ही एक-एक ही होगा यह fine information बहुत बार पूश ली जाती है तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए अब यह E-Laters के बारे में हमने पढ़ा तो E-Laters और Peristorm के बारे में Peristormium या Peristorm Teeth के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं E-Laters found in capsule of bryophytes play important role in their bursting important बात क्या है की bryophyte के कहां कौन से हिस्से में E-Laters होते हैं capsule में Bryophytes के capsule में E-Laters पाए जाते हैं the hygroscopic nature of E-Laters allow them to absorb moisture as a result of which the swelling of E-Laters exert pressure on the walls of capsule which ultimately leads to the bursting of the capsule this is found in Markensia and Liverwood E-Laters क्या हां पाए जाते हैं bryophytes के capsule में पाए जाते हैं कापसूल के बर्स्ट करने में फटने में एक इंपॉर्टन रोल फ्लेक करते हैं E-Laters कैसे नेचर के होते हैं hygroscopic nature के होते हैं मतलब वो अपने आस्पास के environment से moisture को absorb कर लेते हैं जब E-Later moisture को absorb करते हैं वो swell होते हैं उनकी swelling की वज़ा से capsule की wall पे pressure बनता है और ultimately capsule burst हो जाता है और capsule जब burst होता है तो फिर spores जो हैं वो बाहर release हो जाते हैं तो E-Later's का mechanism जो होगा for spore dispersal for the bursting of capsule वो Marquesia में पाया जाता है जो कि एक liver word है in mosses the peristome is a specialized structure in the sporentium that allows for gradual spore discharge instead of releasing them all at once मतलब peristome जो है वो मौसस में पाया जाता है वो धीरे-धीरे करके continuous gradual मतलब धीरे-धीरे continuously spores को discharge करता है ऐसा नहीं हो तो कि एक ही बारी में सारे के सारे बाहर आ जाएंगे नहीं दीरे-धीरे-धीरे करके वो सारे spores जो है वो बहार आएंगे एक के बाद एक जैसे एक दीरे-धीरे continuously स्पोर्स बाहर आएंगे एक ही टाइम पे नहीं आएंगे पैरिस्टोम में कितने पैरिस्टोमियम थीथ होते हैं पैरिस्टोम में पेरिस्टोम किस में होता है, पेरिस्टोम और किस में होते हैं, इलेटर्स, इलेटर्स याद रखेगा, इलेटर्स मार्केंशिया में होते हैं, जो कि लिवर होट है, और पेरिस्टोम जो हैं, वो कहाँ पे होते हैं, जल्दी से बताएए, मॉसस में होते हैं, प्यूनेरिया, polytricum SPF करके आद रखेंगे आप क्रीम रीम यूज करते हैं जिसमें लिखा हो दा है SPF 30 SPF 40 है तो SPF करके आप याद रख लेंगे markensia को ठीक है I'm sorry अपने muscles को उसमें आजागा sphagnum polytricum and funeria ठीक है which contain Liver辛ia which Rainer secretLSкий and Planence Wort 15 And liver word को क्यों लिखा जाता है क्यों कि कहा जाता है कि वह ठोड़ा ठोड़ा जो हैं वह दिखने वाले plant इसलिए उनको लिखा जाता हैं समझ कर और बहुत सारी उनकी यूसेहेंघ हैं जो लिख difिसाלה कुछ मेडिसिंस लोग बना लेते हैं लिवर के लिए मतलब वैसे भी इन जनरल अगर हम अपने पुराने लोगों को देखे तो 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 अपारी किड्नी बीन शिफ्ट होती है तो उनके इसके अप्रिकेशल बन्तर बाट प्रिटेक ब्री इसके अब आप देख सकते हैं यह रिंग जैसी है इसको एन लिस गहते है यह जो है ऑपर कुलम है इसके और यह वाला जो वेंटर दरसल यह епर आर्खी गोनियम होगा ठीक है आर्खी कोनियम जो है जब उसमें Fertilization होगी उसमें Zygote का formation होगा फिर वह इस तरह से Zygote जो है वह sporophyte बना देगा तो आर्की कोम भी इस में तरह से Change हो CoBl दो स्टाउक मोरत की तुम जाएगा चापसील से वन्तर जो मेल लेकर ठंटर का जम की तक कलीप्तर केसे हैं and last archagonal ventre जो होता है क्या होता है calyptra होता है और यह protect करता है capsule को capsule के अंदर embryonic sporophyte है ना जिसके अंदर exactly spores है embryo है तो उसको protect करता है calyptra उसको protect करता है calyptra जो है spore dispersal से पहले ही degenerate हो जाता है समझ के कैलिप्ट्रा जो है वो एनलास्ट आकिगोनियल वेंटर होता है मतलब कैप्सूल के कैप्सूल को प्रोटेक्ट करने के लिए कवरिंग सी होती है और जो की आकिगोनिया का वेंटर वाला हिस्सा ही एनलास्ट करके कैप्सूल को पुरा प्रोटेक्ट कर देता है ठीक चलिए अब next time पढ़ते हैं रिक्सिया लिववर्ट हैस सिंपलेस्ट स्पोरफ़ाइट अमंग आल बायो बायोफ़ाइट इस पोरफ़ाइट लाग फुट एंड सिटा तो रिक्सिया जो कि एक लिववर्वर्ट है उसमें फुट और सिटा नहीं होता है सिफ और सिप सब चानना है आपको है ना कॉलिमेला इस ट्राइल पार्ट इन दॉस्पोरफ़ाइट ऑ फुनेरिया विच इस सेंट्रल सी एंड टी आरेयल सेंट्रल कंड़क्तिंग स्ट्रैंड देखी वैस्कलर बंडल जो था वो प्लांट में इन प्लांट में नहीं होता है पहले थे जिन में वैस्कलर बंडल आया था लेकिन कंड़क्तिंग स्ट्रैंड जो की वोटर को लाने ले जाने में काम कर रहा था वो कॉलिमेला होता है स्पोर्ट स्पोर्सल के टाइम पे कॉलिमेला भी अपना काम बंद कर देता है ठीक है कॉलिमेला क्या है प्लॉइड बाद नुकुy रहे दाओं हसा हुवा बंगी उसद व्हुंख्यक्पाइड को करने हूंटे कि नियुक्र सेा थी नियुक्ष्यक्फ्रॉऐट Pasattif होता है algae और amphibians जो हैं वो moist shady places में भी ग्रो कर सकते हैं और water में भी ग्रो कर सकते हैं plant का body algae में unicellular से multicellular हो सकता है filamentous हो सकता है thaloid और leafy भी हो सकता है bryophytes की बात करते हैं तो bryophytes जो हैं वो multi unicellular नहीं होते हैं plant body जो है thaloid होती है या leafy होती है टीशू differentiation well dwelt होता है ठीक है यह point आप consider नहीं करेंगे दोनों में ही tissue differentiation जो है वो well dwelt है दोनों में यह नहीं है जादा आपको क्योंकि झालम और तो दोनों में ही नहीं बना होता है तो यह पॉइंट आप इसमें इग्नोर कर देंगे, ठीक है, हम दोनों में जानते हैं कि sexual reproduction, isogamous, anisogamous, ठीक है, और oogamous कुछ भी होती है, mostly algae में, और bryophytes में mostly हमको oogamy देखने को मिलती है, algae में isogamy, anisogamy, oogamy कुछ भी हो सकता है, bryophytes में mostly oogamy होती है, sex organs are not covered by sterile jacket, यह important है, एक difference है लेकिन bryophyte में sex organs जो है, उनके बहार sterile jacket होता है, female sex organ is ogonium, ठीक है, और female sex organ is archegonium in case of bryophytes, zygote liberated from plants, zygote को plant से बाहर liberate कर दिया जाता है, ठीक है, लेकिन zygote remain enclosed in the archegonium, हम जानते हैं, zygote archegonium के अंदर रहता है, और फिर उसको वो sporophyte में बदल देता है, embryo कभी नहीं बनता है, यह भी important होता है, और bryophytes में embryo जो है, वो बनता है, sporophyte independent होता है, gametophyte से, algae में, और sporophyte dependent होता है, gametophyte पे, bryophytes में, यह differences आप लिख लेंगे, जो मैंने cancel करवाया है, वो आप cancel कर देंगे, ठीक है, sporophyte में आपको कोई footsita capsule जैसा differentiation जो है, वो नहीं देखने को मिलिगा, किस में नहीं देखने को मिलिगा, algae में नहीं देखने को मिलिगा, bryophytes में अच्छे से इस sporophyte developed होता है, differentiated होता है föt-star and capsule में, थिक, mitospores जो हैं, वो यो, यो, जिन में mitosis हो सकती है, है. इसलिए बाइट कर ते हैं अगर हम बात कर ते हैं अल्गी की तो हूँ है उसका alternation of generation होगा exactly बोलो तो sporophyte जो यहां पर दियागा है वेल अच्छे से एक sporophyte जो है वो हमको बहुत अच्छे से LG में देखने को मिलता भी नहीं है इसलिए उसमें gametophyte ही मेली रहता है और इसलिए उसका homologous alternation of generation है जबकि ब्रायोफाइट में आपको अच्छे से sporophyte और gametophyte दोनों दिखने है तो alternation of generation जो है वो heteromorphic है ओकी चले अब next बात कहते हैं liverwords और mosses के बीच में क्या difference है liverwords जो है वो dorsal ventral होते हैं dorsal or ventral side होता है उनमें और mosses का symmetry जो है वो material होता है मौसे थैलोइट और folioz sorry plants थैलोइट और folioz ठीक और mosses जो है folioz होते हैं mostly मतलब इन में जो है वो leaf like structures जो है वो ज्यादा हम को देखने को मिलते हैं यह point आप cancel कर लेंगे यह वाला ठीक है क्योंकि midrib is not present in leaves आपको आप जानते हैं कि liverwort में थैलस होता है थैलस में midrib होती है consider करना होगा तो consider कर लेना leaves like structure mosses में होते हैं true leaves नहीं होती है वो they have unbranched midrib ठीक है तो exactly मैं इसको इसको इसलिए cancel कर वाले हो हो सकता है आपको बाद में confusion हो आप leaves जो है वो consider करने लगे ठीक लेकिन midrib जो है वो थैलस लिववर्ट के थैलस में भी होती है यह important है कि rhizoids जो है वो लिववर्ट में unicellular होंगे और unbranched होंगे और similarly mosses में rhizoids जो है वो multi-cellular और branch होंगे ब्लांट में scales भी होंगे लिववर्ट के case में mosses में जो है वो scales absent होंगे conducting strand जो है वो लिववर्ट में absent होता है जो हमने अभी-भी पढ़ा था कॉल्यू मेला is the conducting strand जो की लिवर्वर्ट में absent है और जो हमारे पास mosses है उसमें हमने conducting strand पढ़ा तो conducting strand is commonly present किसमें mosses में conducting strand होता है अब sporophyte जो है वो हम जानते हैं differentiated होता है food satan capsule में लेकिन या देखिये mosses में हां गलत क्या गया है it is not differentiated into food satan capsule तो यह भी आप cancel ले लेंगे हलांकि आप क्या बोल सकते हैं कि sporophyte is less elaborated in liverwats and sporophyte is more elaborated in mosses ठीक है mosses में जो है वो जादा elaborated sporophyte आपको देखने को मिलता है ठीक है और जो अप्रोटोनीमा stage जो है वो किस में होती है चलिए आगे पढ़ते हैं capsule often possesses elatus, elatus liverwats में होते हैं mosses में elatus नहीं होते हैं dehycence occurs through elatus और peristorm perform function of dehycence मतलब sport dispersal का function mosses में कौन करता है, peristorm करता है और liverwats में कौन करते हैं elatus कहते हैं क्या प्रोटोनीमा stage जो है वो liverwats में कभी भी पाई जाती है liverwats में कभी भी प्रोटोनीमा stage नहीं होती है और juvenile प्रोटोनीमा stage जो है वो mosses में होती है मुझे बताएंगे कि mosses में जो प्रोटोनीमा stage आती है सबसे पहले वो किस्से आती है तो spore immediately germinate करता है और इस तरह से जो आपका इस तरह से transversely grow करने वाला structure होता है horizontally जो grow करता है वो primary प्रोटोनीमा होता है और कुछ point पे फिर वो क्या bear करता है leaf like structure बनाने लगता है और वो क्या हो जाता है आपके पास secondary प्रोटोनीमा होता है जिसमें भी fertilization की बात जो है वो क्या बनता है sporophyte बनता है अगर हम इन general कहें कि जैसे आपके पास जो है वो gametophyte है मारकेंशिया डायोशियस होता है हम जानते है कि उसमें male और female थैलाई अलग होता है unisuxial होता है मारकेंशिया वहीं पे mosses की बात करते हैं funeria की more appropriately तो उसमें male और female structure जो है वो एक ही thallis पे होते हैं एक ही plant body पे होते हैं इसलिए funeria जो है वो monisius होता है अगर इसमें male और female हमको देखना हो तो यह जो side वाले दो female को इस तरह से represent किया जाता है मतलब यह symbol जो है plant में female represent करता है और यह symbol जो है वो male represent करता है तो side branches पे usually आपको funeria में जो है वो female के structure बने हुए दिखाई देंगे और जो main है वहाँ पे आपको main access जो है वहाँ पे funeria male gametophyte bear कर सकता है ठीक है और जैसे fertilization होती है fertilization के बाद तो जो हमारे पास एक main कोई अच्छा से survive करेगा gametophyte वो ही आगे बढ़के जो है क्या बना देता है sporophyte बना देता है अभी वह अगर आपको कोई confusion है कहीं पे आपको समझ नहीं आया है तो आप पूश लेंगे और कुछ यह important points थे जो आपको याद रुखने है और क्यूंकि आपने बहुत सारा पढ़िया मौसिस के बारे में लिवर्वर्ट के बारे में तो आपको जो है वो कोई भी problem अब नहीं होनी चाहिए आगे हम जिम्नोस्पाम और एंजिस्पाम पढ़ेंगे क्युंदी पास आती है life cycles और वो करके हमारा जो chapter है वो complete हो जाएगा तो अच्छे से पढ़िए धान रखिए thank you